2022 में भारत में जो राजनीति से जुड़ी हुई घटनाएँ हुई हैं उन्हें हम लोग एक एक करके देख लेते हैं, क्योंकि आप देखिए इनसे डायरेक्ट ही क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में पूछ लिए जाते हैं। और भारत की बात करते हैं तो आप सभी जानते हैं कि 15 अगस्त 1947 को हमें आज़ादी मिली थी और आप देखेंगे कि 15 अगस्त को इसीलिए आप लोग स्वतंत्रता दिवस मनाते हैं। और 26 नवंबर को आप लोग संविधान दिवस मनाते हैं, क्योंकि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास में आपका संविधान कुछ प्रावधानों के साथ आ चुका था, अंगीकृत हो चुका था। और 26 जनवरी को आप लोग गणतंत्र दिवस मनाते हैं, क्योंकि 26 जनवरी 1950 को संविधान भी पूरी तरह से लागू हो चुका था और बहुत सारी संस्थाओं का जन्म भी हो चुका था। हम लोग गणतंत्र के रूप में स्थापित हो चुके थे। और अपने पड़ोसियों में देखें तो पाकिस्तान उन्नीस सौ सैंतालीस तक हमारा ही हिस्सा था। अफगानिस्तान देखिए लद्दाख की सीमा लगती है अफगानिस्तान से। चाइना, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, म्यांमार ये हमारे पड़ोसी हैं। और जलीय सीमा हमारी श्रीलंका से लगती है। पाक जलडमरू, मन्नार की खाड़ी आप लोगों को यहीं देखने को मिलेगी। और बांग्लादेश पहले पाकिस्तान का हिस्सा हुआ करता था। 1971 में जो भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध हुआ था ना, उसी में आज़ाद हुआ था बांग्लादेश। और उस समय हमारे देश की प्रधानमंत्री थी इंदिरा गांधी। तो आप सभी जानते हैं कि 2022 में सबसे बड़ा एक चुनाव कह लीजिए आप लोग, राष्ट्रपति का चुनाव हुआ है। और आप लोगों ने संविधान का भाग 5 पढ़ा होगा और अध्याय 1 पढ़ा होगा, तो इसमें आप लोगों ने कार्यपालिका के बारे में पढ़ा होगा। और इसमें संविधान के अनुच्छेद 52 को पढ़ा होगा, अनुच्छेद आर्टिकल 52 को। इसमें भारत के राष्ट्रपति की बात की गई है, यानी कि भारत का राष्ट्रपति होगा। अनुच्छेद 53 को पढ़ेंगे तो संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में होगी, ये कहा गया है। अनुच्छेद 54 राष्ट्रपति के निर्वाचन की बात करता है। अनुच्छेद 55 राष्ट्रपति के निर्वाचन की रीति किस रीति से होगा उसकी बात करता है। अनुच्छेद 56 राष्ट्रपति की पदावधि की बात, बात करता है। अनुच्छेद 57 पुनर्निर्वाचन के लिए पात्रता होगी, एक बार अगर कोई राष्ट्रपति बन जाता है तो क्या वो दोबारा भी बन सकता है, तो उसकी बात कही गई है। और अनुच्छेद 58 राष्ट्रपति के निर्वाचन के होने के लिए अर्हताएं क्या रखी गई हैं उसकी बात करता है। अनुच्छेद 59 राष्ट्रपति के पद के लिए शर्तें क्या होनी चाहिए उसकी बात करता है। और अनुच्छेद 60 राष्ट्रपति द्वारा जो शपथ ली जाती है उसकी बात करता है। अब नियुक्ति हो चुकी है, चुनाव हो चुका है, तो हटाने की बात होती है। तो अनुच्छेद 61 में राष्ट्रपति का पर महाभियोग चलाने की प्रक्रिया की बात होती है, यानी कि हटाने की विधि की, ठीक है। तो देश का 16वां राष्ट्रपति चुनाव जुल, चुनाव जुलाई 2022 में संपन्न हुआ है और इस चुनाव में एनडीए की प्रत्याशी द्रौपदी मुर्मू और विपक्ष की तरफ से यशवंत सिन्हा राष्ट्रपति पद के प्रत्याशी थे और इस चुनाव में कुल वोटर्स 4809 थे। चुनाव में द्रौपदी मुर्मू को 2824 वोट मिले, जबकि यशवंत सिन्हा को 1877 वोट मिले और द्रौपदी मुर्मू के कुल चौसठ फीसदी वोट प्राप्त हुए और उन्हें देश के पंद्रहवें राष्ट्रपति बनने का गौरव प्राप्त हुआ है। किन्हें? द्रौपदी मुर्मू को। और आपको मालूम होना चाहिए कि द्रौपदी मुर्मू देश की पहली आदिवासी राष्ट्रपति हैं। ये दूसरी महिला राष्ट्रपति हैं। पहली कौन महिला राष्ट्रपति थी आप लोग बचाइएगा। और उड़ीसा राज्य से संबंध रखने वाली पहली राष्ट्रपति हैं। उड़ीसा राज्य को एक बार देख लीजिए, ये उड़ीसा है, भुवनेश्वर इसकी राजधानी आपको देखने को मिलेगी। किसकी? उड़ीसा की। इसकी सीमा पश्चिम बंगाल, झारखंड, छत्तीसगढ़ और आप देखेंगे आंध्र प्रदेश से लगती है। और आप देखेंगे कि यहाँ विधानसभा में एक सौ सैंतालीस सीटें हैं, लोकसभा में इक्कीस सीटें हैं, राज्यसभा में दस सीटें हैं। एक लाख पचपन हजार सात सौ सात वर्ग किलोमीटर में आपका उड़ीसा फैला हुआ है। और फिर आप देखेंगे कि 25 जुलाई 2022 को द्रौपदी मुर्मू ने राष्ट्रपति पद की शपथ ली है और द्रौपदी मुर्मू भारत की पहली आदिवासी और दूसरी महिला राष्ट्रपति हैं। और भारत में राष्ट्रपति पद का चुनाव अप्रत्यक्ष निर्वाचन प्रणाली के द्वारा होता है। इसमें आप देखते हैं कि लोकसभा, राज्यसभा और विधानसभा के निर्वाचित सदस्य भाग ले लेते हैं, मनोनीत सदस्य भाग नहीं लेते हैं, ठीक है, ये याद रखिएगा। दूसरा आप देखेंगे उपराष्ट्रपति की बात होती है, क्योंकि उपराष्ट्रपति का चुनाव भी हुआ है और अगस्त 2022 में उपराष्ट्रपति पद के लिए चुनाव हुआ है और यह चुनाव एनडीए प्रत्याशी जगदीश धनखड़, जो पहले पश्चिम बंगाल के राज्यपाल थे, संयुक्त विपक्ष प्रत्याशी मार्गरेट रेटा अल्वा के बीच हुआ था। और इस चुनाव में जगदीप धनखड़ को चौहत्तर दशमलव सैंतीस प्रतिशत वोट प्राप्त हुए और मार्गरेट अल्वा को पच्चीस दशमलव तिरसठ वोट प्राप्त हुए और जगदीप धनखड़ तीन सौ छियालीस वोटों के अंतर से मार्गरेट अल्वा से जीत गए हैं और देश के चौदहवें उपराष्ट्रपति बने हैं। और राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने उन्हें राष्ट्रपति पद की शपथ भी दिलाई है। और आपको बता दूं कि उपराष्ट्रपति राज्यसभा के पदेन अध्यक्ष होते हैं। यही आप देखते हैं कि पूछता है, यही कंफ्यूजन भी हो जाती है। राज्यसभा के सभापति होते हैं कौन? उपराष्ट्रपति। लेकिन उपराष्ट्रपति राज्यसभा का सदस्य नहीं होता है। वहीं अगर आप लोग लोकसभा के संदर्भ में देखें तो लोकसभा सदस्यों में से ही चुनाव होता है लोकसभा अध्यक्ष का, ठीक है। और इनका कार्यकाल पांच साल का होता है राष्ट्रपति का। अनुच्छेद तिरसठ में भारत के उपराष्ट्रपति की बात कही गई है। और आप देखते हैं कि राज्यसभा और लोकसभा के सदस्यों के द्वारा इनका चुनाव होता है, विधानसभा के सदस्य भाग नहीं लेते हैं। राज्य विधानसभा चुनाव की बात करें तो कई राज्यों में आप देखिए विधानसभा चुनाव भी हुए हैं। साल 2022 में चुनाव की शुरुआत हुई गोवा विधानसभा चुनाव के साथ और गोवा विधानसभा की 40 सीटों के लिए फरवरी 2022 में चुनाव संपन्न हुए थे और 20 सीटें पर विजय के साथ भाजपा यानी कि भारतीय जनता पार्टी सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी थी। और भाजपा की बात करते हैं तो आप सभी जानते हैं कि 1980 में इसकी स्थापना हुई थी।
भाजपा ने अन्य निर्दलीय दलों के साथ गठबंधन बनाकर गोवा में अपनी सरकार बना ली है। अब बात करते हैं अगले चुनाव की, वो पंजाब है, लेकिन गोवा के बारे में कुछ और बातें कर लेते हैं, क्योंकि आप देखते हैं कि गोवा जाने की इच्छा बहुत सारे लोग रखते रहते हैं। ये गोवा है, पणजी इसकी राजधानी, महाराष्ट्र और कर्नाटक से इसकी सीमा लगती है। 30 मई उन्नीस सौ सतासी में से राज्य बनाया गया था, ये भी आप लोग याद रखिएगा। और यहाँ आप देखेंगे कि प्रमोद सावंत यहाँ मुख्यमंत्री बने हैं। विधानसभा में 40 सीटें हैं, लोकसभा में 2 सीटें हैं, राज्यसभा में 1 सीट है। 3700 वर्ग किलोमीटर में आपका गोवा फैला हुआ है। फिर आते हैं पंजाब पर, तो पंजाब में चुनाव हुए और पंजाब की राजधानी आप देखेंगे चंडीगढ़ है और इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा आप देखेंगे कि पाकिस्तान से लगती है, राज्यों में राजस्थान, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर से लगती है। और यहाँ आप देखेंगे कि विधानसभा में आपकी 117 सीटें हैं, लोकसभा में 13 सीटें हैं, राज्यसभा में 7 सीटें हैं। पचास हजार पाँच, पचास हजार तीन सौ बासठ वर्ग किलोमीटर में आपका पंजाब फैला हुआ है। तो इसमें आप देखेंगे कि पंजाब में हुआ है वो बड़े उलटफेर के साथ आम आदमी पार्टी, जिसकी स्थापना 2012 में हुई थी, इसने 117 सीटों में से 92 सीटें जीतकर सरकार बनाई, यानी कि भारी बहुमत मिला। और आप सभी जानते हैं कि आम आदमी पार्टी तेजी से अपना विस्तार कर रही है। पहले कांग्रेस की सरकार थी और भगवंत मान यहाँ के मुख्यमंत्री बने हैं। पंजाब के अलावा इसी दौरान उत्तराखंड में भी चुनाव हुआ। यहाँ भाजपा ने 70 में से 47 सीटें जीतकर बहुमत प्राप्त किया है। ये आप लोग अगर देखना चाहें ना उत्तराखंड, तो उत्तर प्रदेश से अलग करके बनाया गया था। देहरादून इसकी राजधानी, इसकी सीमा हिमाचल प्रदेश उत्तर प्रदेश से लगती है, अंतर्राष्ट्रीय सीमा चाइना नेपाल से लगती है। विधानसभा में 70 सीटें हैं, राज्यसभा में 3 सीटें हैं, लोकसभा में 5 सीटें हैं। पुष्कर सिंह धामी यहाँ चीफ मिनिस्टर बने हैं, तो ये भी याद रखिएगा। फिर आप देखेंगे कि ये उत्तराखंड की बात होगी, पूर्वोत्तर राज्य मणिपुर में भी विधानसभा चुनाव हुए हैं और यहाँ आप देखेंगे 60 विधानसभा सीटों में से 32 सीटें जीतकर भाजपा ने पूर्ण बहुमत की सरकार बनाई है। अब मणिपुर आप लोग कहेंगे कि मणिपुर के बारे में बता दीजिए, तो आप देखिए ये मणिपुर आप लोगों को देखने को मिलेगा मैप में। पूर्वी भारत चलिए, ये मणिपुर है, इम्फाल इसकी राजधानी है। और आप देखेंगे कि क्या देखेंगे कि इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा म्यांमार से लगती है, राज्यों में नागालैंड, असम और आपकी मिजोरम से लगती है। और यहाँ विधानसभा में 60 सीटें हो गई, राज्यसभा में 1 सीट है, लोकसभा में 2 सीटें हैं। एन बीरेन सिंह यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। 22,327 वर्ग किलोमीटर में आपका मणिपुर फैला हुआ है, तो ये भी याद रखिएगा। और आप देखेंगे कि इसके बाद चुनाव हुए सबसे अधिक विधानसभा सीट वाले राज्य उत्तर प्रदेश में, और आपने देखा है कि 403 सीटें आप लोगों को उत्तर प्रदेश में देखने को मिलेंगी। और उत्तर प्रदेश की बात होती है, लखनऊ इसकी राजधानी, इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा नेपाल से लगती है। बिहार से राज्यों में बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, दिल्ली, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, 8 राज्यों से एक केंद्र शासित प्रदेश से सीमा लगती है। और यहाँ विधानसभा में 403 सीटें हैं, विधान परिषद में 100 सीटें हैं, राज्यसभा में 31 सीटें हैं, लोकसभा में 80 सीटें आप लोगों को देखने को मिलेंगी। योगी आदित्यनाथ यहाँ दोबारा मुख्यमंत्री बने हैं।
तो ये उत्तर प्रदेश की कहानी हो गई। इसमें से 255 सीटें जीतकर भाजपा ने पूर्ण बहुमत से सरकार बनाई है। और आप देखिए यहाँ 10 फरवरी 2022 से 7 मार्च 2022 तक सात चरणों में चुनाव हुआ था उत्तर प्रदेश में। और नवंबर 2022 में आप देखेंगे हिमाचल प्रदेश में चुनाव हुआ, अड़सठ सीटें हैं आप देखेंगे हिमाचल प्रदेश में। और विधानसभा चुनाव हुए जहां 40 सीटें जीतकर कांग्रेस ने बहुमत प्राप्त किया है। और आप सभी को मालूम होना चाहिए कि हिमाचल प्रदेश की बात होती है तो इसकी धर्मशाला राजधानी है, एक शिमला राजधानी है। इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा चाइना से लगती है, राज्यों में लद्दाख, जम्मू कश्मीर, पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड से लगती है। सुख यहाँ सुक्खू आप देखेंगे यहाँ के चीफ मिनिस्टर बने हैं, ठीक है, सुखविंदर सिंह सुक्खू, ये भी याद रखिएगा। और दिसंबर 2022 में गुजरात में विधानसभा चुनाव हुए जिसमें भाजपा ने एक सौ बयासी सीटों में से एक सौ छप्पन सीटें जीतकर भारी बहुमत जीता और भूपेंद्र भाई पटेल यहाँ के मुख्यमंत्री बने हैं गुजरात के। ये आप देखिए गुजरात गांधीनगर इसकी राजधानी, इसकी सीमा अंतर्राष्ट्रीय सीमा पाकिस्तान से लगती, राज्यों में राजस्थान, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र से। और आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि ये सब चुनाव करवाता कौन है, विधानसभा के हो, विधान परिषद के हो, राज्यसभा के हो, लोकसभा के हो, राष्ट्रपति के हो, उपराष्ट्रपति के चुनाव। तो भारतीय निर्वाचन आयोग आप लोग जो सुनते हैं ना, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, ये आप देखें संवैधानिक संस्था है। संविधान के अनुच्छेद एक अनुच्छेद 324 के तहत इसकी स्थापना की बात की गई है। 25 जनवरी 1950 में इसकी स्थापना हुई थी। नई दिल्ली में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। सुकुमार सेन पहले हमारे मुख्य चुनाव आयुक्त थे, यही चुनाव करवाता है। जो आपके स्थानीय चुनाव होते हैं ना, जैसे सरपंच के हैं, आप देखिए नगर पंचायत, नगर पालिका, नगर निगम, इनके लिए आप देखें कि हर राज्य में उनका चुनाव आयोग होता है। जैसे उत्तर प्रदेश में आप देखेंगे उत्तर प्रदेश निर्वाचन आयोग आप लोगों ने सुना होगा, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा, ये विधानसभा चुनाव हो गए। महाराष्ट्र में और बिहार में सत्ता परिवर्तन हुआ है, यहाँ चुनाव नहीं हुए हैं, लेकिन पहले आप देखेंगे कि आप सभी को मालूम है कि महाराष्ट्र में पहले उद्धव ठाकरे बीजेपी के साथ हुआ करते थे, लेकिन यहाँ चुनाव हुए 2019 में और आपने देखा है कि सीएम पद को लेकर दोनों में झगड़ा हो गया और उद्धव ठाकरे बाला साहब ठाकरे के बेटे हैं, उन्होंने कांग्रेस और एनसीपी के साथ गठबंधन करके क्या कर करके और मुख्यमंत्री पद यानी कि खुद मुख्यमंत्री बन गए। और महाराष्ट्र में आप देखेंगे तो मुंबई इसकी राजधानी है और आप देखेंगे इसकी सीमा गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, कर्नाटक, गोवा से लगती है। और आप देखेंगे विधानसभा में दो सौ अट्ठासी सीटें हैं, विधान परिषद में अठहत्तर सीटें हैं, राज्यसभा में उन्नीस सीटें हैं, लोकसभा में अड़तालीस सीटें हैं। तीन लाख सात हजार सात सौ तेरह वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, तीसरे नंबर पर क्षेत्रफल में, पहले पर राजस्थान, दूसरे पर मध्य प्रदेश, तीसरे पर क्षेत्रफल में कौन सा राज्य है? महाराष्ट्र। तो यहाँ आप देखेंगे कि उद्धव ठाकरे की पार्टी के ही विधायक एक तरह से बागी हो गए और एकनाथ शिंदे के नेतृत्व में शिवसेना की 40 से अधिक विधायकों ने उद्धव ठाकरे के खिलाफ बगावत कर दी और इस बागी विधायक ने भाजपा के साथ मिलकर महाराष्ट्र में सरकार बना ली और एकनाथ शिंदे महाराष्ट्र के नए मुख्यमंत्री बन गए। वहीं अगर बिहार की बात करें तो बिहार में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार बीजेपी के साथ थे, लेकिन इन्होंने बीजेपी का साथ छोड़कर आरजेडी और कांग्रेस का साथ अपना लिया और बिहार के चीफ मिनिस्टर यही बने।
लेकिन आप देखेंगे इन्होंने गठबंधन दूसरे से कर लिया है, ठीक है, लेकिन चीफ मिनिस्टर यही है। और बिहार को देखना चाहें तो आप देखिए पटना इसकी राजधानी है बिहार की, इसकी सीमा उत्तर प्रदेश, झारखंड और पश्चिम बंगाल से लगती है, अंतर्राष्ट्रीय सीमा नेपाल से लगती है। यहाँ विधानसभा में 243 सीटें हैं, विधान परिषद में 75 सीटें हैं, राज्यसभा में 16 सीटें हैं, लोकसभा में 40 सीटें हैं। चौरानवे हज़ार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर में आपका बिहार फैला हुआ है। तो ये घटना हुई है बिहार में। नुपुर शर्मा विवाद, आपने देखा होगा कि बीजेपी की राष्ट्रीय प्रवक्ता थी नुपुर शर्मा, इन्होंने मोहम्मद पैगंबर मोहम्मद के साहब के खिलाफ एक टिप्पणी की थी। उसके बाद पूरी दुनिया में बवाल मच गया और उनके इस बयान को लेकर कई मुस्लिम देशों ने नाराजगी जताई थी। उनके खिलाफ पूरे देश में प्रदर्शन भी हुए थे और उनकी इस टिप्पणी से बड़े विवादों की वजह से भाजपा ने उन्हें पार्टी से निष्कासित भी कर दिया। कई आप देखिए इस तरह के झड़प भी हुई है, कई लोगों की एक जो दो जगह लोगों को मारा भी गया है इन्हीं के इसी विवाद के कारण। एक आप देखेंगे पीएफआई संगठन है, पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया, एक इस्लामिक संगठन है जो हिंदू हिंदुत्व की काट करने के लिए और पॉलिटिकल लामबंदी करने के लिए मुस्लिमों के लिए बनाया गया था। इसकी स्थापना 22 नवंबर 2006 में इसकी स्थापना हुई थी। आरएसएस की तरह आप देखेंगे क्या कहा गया, इनके द्वारा कहा गया, मुस्लिम जो भी जिन्होंने बनाया, कहा कि हिंदुओं ने आप देखेंगे कि आरएसएस बनाया हुआ है, हमने इसे पीएफआई बनाया हुआ है। लेकिन आरएसएस और आप देखेंगे इसमें कई असमानताएं देखने को मिलेंगी, क्योंकि आप देखें राष्ट्र हिंदुत्व की बात करता है आरएसएस, राष्ट्रीय स्वयंसेवक, हिंदू राष्ट्र की बात करता है, और उसकी स्थापना 27 सितंबर 1925 में हुई थी। नागपुर में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। केशव बलिराम हेडगेवार उसके फाउंडर थे। और देखिए उसके आतंकियों से संगठन नहीं रहे हैं, यानी कि समझौता नहीं है। और आप देखिए कि कई अंतर्राष्ट्रीय देशों से भी उसका कोई लेना देना नहीं है। लेकिन कहते हैं कि पीएफआई का संबंध कई आतंकी संगठनों और अशांति फैलाने वाले संगठनों से भी देखने को मिला है। और आप देखिए कि जब इसके सामने आए आंकड़े तो मुस्लिम मतलब जनसंख्या ने ही इसका विरोध किया था। तो ऐसा नहीं है कि सभी हिंदुओं का नेतृत्व आरएसएस करती हो या पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया ये सभी मुस्लिमों का हो, ये तो अब आप अपना अपना संगठन बनाते रहते हैं। इस संगठन पर नुपुर शर्मा विवाद के बाद से लगातार धार्मिक उन्माद फैलाने का आरोप लगा था और इसके अलावा भी इस संगठन पर कई तरह के आरोप लगे हैं। इसलिए नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी इस संगठन के ऊपर गैर कानूनी गतिविधि रोकथाम कानून के तहत कार्रवाई कर रही है। एन एनआईए की बात हुई है, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी की बात कर रहा हूं, तो इसकी स्थापना 31 दिसंबर 2008 में हुई थी, नई दिल्ली में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। एक आप देखेंगे कर्नाटक में हिजाब विवाद चला है, एक बार कर्नाटक को देख लीजिए आप लोग। और कर्नाटक की राजधानी बेंगलोर है, आप लोगों को देखने को मिलेगी। और इसकी सीमा की अगर हम लोग बात करें तो आप देखेंगे इसकी सीमा केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, महाराष्ट्र और गोवा से लगती है। 1 नवंबर 1956 में इसे राज्य बनाया गया था तेलंग किसे कर्नाटक को, ये भी याद रखिएगा इसके बारे में। और बसवराज बोम्मई यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं।
और आप देखेंगे कि विधानसभा में 224 सीटें हैं, विधान परिषद में 75 सीटें हैं, राज्यसभा में 12 सीटें हैं, लोकसभा में 28 सीटें हैं। एक लाख इक्यानवे हज़ार सात सौ इक्यानवे वर्ग किलोमीटर में आपका फैला हुआ है। तो हिजाब आप देखिए मुस्लिम समुदाय में जो हिजाब पहनती है ना महिलाएं, लड़कियां, उन्हीं की बात हो रही है। कर्नाटक के उडुपी में छह मुस्लिम छात्राओं को हिजाब पहनने की वजह से क्लास में बैठने से रोक दिया गया था और इसके खिलाफ उन मुस्लिम छात्राओं ने हाईकोर्ट में याचिका दायर की थी और उनका कहना था कि हिजाब पहनने से रोकना अनुच्छेद चौदह और अनुच्छेद पच्चीस के तहत उनके मौलिक अधिकार का हनन है, जबकि कॉलेज मैनेजमेंट का कहना था कि कॉलेज की यूनिफॉर्म पॉलिसी में बदलाव के कारण उन छात्रों को रोका गया था। इस मुद्दे को लेकर भी देश में कई जगह प्रदर्शन भी हुआ था। आप लोग क्या सोचते हैं, आप लोग बताइएगा इस पर। एक ज्ञानवापी मस्जिद का केस ये आप सभी जानते हैं कि बनारस का है और आपको बता दूं कि इन्हीं सबको रोकने के लिए इस तरह की अन्य केस ना सामने आए, धार्मिक स्थल कानून उन्नीस सौ इक्यानवे आया था, प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट उन्नीस सौ इक्यानवे, और इससे लेकिन राम मंदिर और बाबरी मस्जिद का जो विवाद था ना उसे बाहर रखा गया था, क्योंकि आप देखिए एक मुद्दे के कारण हमारे देश में कितनी अशांति फैली, कितने दंगे हुए, और जब बाबरी मस्जिद ढा दी गई उसके बाद आतंकी हमले भी हुए। तो इसमें कहा गया था इस केस में कि 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस के पहले जो कुछ भी हुआ है वो सभी धार्मिक धर्म के लोगों को भूलना होगा, चाहे वो मंदिर तोड़े गए हों, चाहे मस्जिद तोड़ी गई हो या किसी और धार्मिक स्थल तोड़े गए हों। लेकिन 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को जहां मंदिर है वहां हमेशा मंदिर रहेगा, जहां मस्जिद है वहां हमेशा मस्जिद रहेगा, किसी भी धार्मिक स्थल में परिवर्तन नहीं किया जाएगा। लेकिन आप सभी जानते हैं कि इस कानून को ही चुनौती दी जाने लगी है। बनारस में ज्ञानवापी मस्जिद के अंदर मां सिंगार गौरी के पूजा के मुद्दे को लेकर एक याचिका दायर की गई थी। याचिकाकर्ता का कहना था कि मस्जिद परिषद में मां सिंगार गौरी मंदिर है और हिंदू देव, देवी देवताओं की प्रतिमाएं हैं, जिनकी पूजा की अनुमति के लिए कुछ महिलाओं ने याचिका दायर की थी। इसके बाद कोर्ट के आदेश पर are, archaeological survey of India ने तीन दिन तक मस्जिद का सर्वे किया था, जिसके मस्जिद के तहखाने में शिवलिंग होने की बात कही गई। हालांकि मुस्लिम पक्ष ने इसे फव्वारा बता रहे हैं। अब आप देखिए क्या होता है, आगे देखेंगे। कांग्रेस एक आप देखते हैं कि पुरानी पार्टी आप सभी जानते हैं और 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी में इसकी स्थापना हुई थी। देश की आज़ादी के लिए पहले संगठन था, बाद में यही राजनीतिक दल बन गया था। पहले अध्यक्ष इसके व्योमेश चंद्र बनर्जी थे और आप सभी जानते हैं कि इसके संस्थापक ए ओ ह्यूम थे। तो अक्टूबर 2022 में देश की एक सौ सैंतीस साल पुरानी कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष पद का चुनाव हुआ, राष्ट्रीय अध्यक्ष का। यह चुनाव कांग्रेस के दो दिग्गज नेताओं मल्लिकार्जुन खड़गे और शशि थरूर के बीच हुआ था। इस चुनाव में मल्लिकार्जुन खड़गे सात हजार आठ सौ संतानवे वोटों से जीते और आपको बता दूं 24 साल बाद गांधी परिवार से इतर कोई नेता कांग्रेस का राष्ट्रीय अध्यक्ष बना है, क्योंकि अधिकतर टाइम कांग्रेस का अध्यक्ष पद इन्हीं के पास रहा है, गांधी परिवार के पास। चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ, देश के पहले सीडीएस जनरल बिपिन रावत की दुर्घटना में मृत्यु के बाद सेवानिवृत्त जनरल लेफ्टिनेंट जनरल अनिल चौहान को देश का दूसरा चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ नियुक्त किया गया है। इकतीस दिसंबर 2019 को इस पद का सृजन किया गया था और CDS chief of staff committee का स्थायी अध्यक्ष के रूप में काम करता है। इसके अलावा तीनों सेनाओं के प्रमुखों को निर्देश भी ये दे सकता है।
New abortion law, supreme court ने भारत में एबॉर्शन को लेकर आप देखेंगे कि लेकर कानून में परिवर्तन किया है। भारत में एबॉर्शन को लेकर 1971 से कानून है जिसके अनुसार प्रेगनेंसी के 20 हफ्ते तक अबॉर्शन कराया जा सकता है, लेकिन 2021 में इस कानून में संशोधन किया गया और इस समय सीमा को 20 हफ्ते से बढ़ाकर 24 हफ्ते कर दिया गया है। और सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि महिला का मैरिटल स्टेटस कुछ भी हो, लेकिन वो medical termination of pregnancy act के तहत प्रेगनेंसी के 24 हफ्ते तक एबॉर्शन कराने की हकदार होगी। तो देखिए ये कुछ महत्वपूर्ण घटनाएं हैं, लेकिन आप देखिए कि करंट में बहुत सारी घटनाएं घटी, तो उन्हें आप लोग पढ़ते रहिए और इस तरह की छोटी-छोटी क्लासें मिलती रहेंगी और हम लोग देखते रहेंगे, ठीक है।